दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आप इंडियन बैंक का जो ये मोबाइल बैंकिंग ऐप होता है I N D O आसिस, इससे आप फ़ंड ट्रांसफ़र कैसे कर सकते हैं, किसी दूसरे बैंक अकाउंट में रुपए कैसे ट्रांसफ़र कर सकते हैं। इसके लिए आपको क्या करना होगा, सबसे पहले तो आप ये जो ऐप है इसको ओपन कर लीजिए। जैसे ही इसको ओपन करेंगे तो यहाँ पर आपको जो है अपना कोड डाल करके, मतलब 4 डिजिट लॉगिन पिन डाल करके लॉगिन कर लेना है। उसके बाद आपको जो है यहाँ पर इस टाइप का इंटरफेस मिल जाएगा। अब यहाँ पर आपको फ़ंड ट्रांसफ़र करने के लिए एक ऑप्शन दिख जाएगा फ़ंड ट्रांसफ़र का, यहाँ होम पेज पर ही आपको इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको मिलेगा इस टाइप का इंटरफेस और यहाँ पर आपको ऊपर एक ऑप्शन दिखेगा ईजी पे का, आपको इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको फ्रॉम दिख रहा होगा, तो आपको अपना बैंक अकाउंट इस पर क्लिक करके सेलेक्ट कर लेना है, जिस भी बैंक अकाउंट से आप रुपए भेजना चाहते हैं। ठीक है, इस पर क्लिक करके सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद आपको यहाँ पे बेनिफिशियरी में प्लीज़ सेलेक्ट यहाँ पे दिखा रहा होगा, आप इस पर क्लिक करिए और इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको जिस भी बैंक अकाउंट में रुपए भेजना है वो इंडियन बैंक है या फिर अदर बैंक है, तो जो भी हो आप सेलेक्ट कर लीजिए। जैसे यहाँ पे हम बताते हैं आपको अदर बैंक का अगर है तो कैसे भेजेंगे, तो अदर बैंक पे क्लिक करिए। क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपसे अब पूछेगा अकाउंट नंबर। ठीक है, यहाँ पे आपको अकाउंट नंबर डालना है, फिर से री एंटर करना है अकाउंट नंबर और I F S C code भी जो है वो डाल देना है। उसके बाद आपको अमाउंट यहाँ पर डालना है, कितना अमाउंट आप भेजना चाहते हैं। और उसके बाद यहाँ पे आपको जो है बेनिफिशियरी नेम डालना है, मतलब जिसका अकाउंट नंबर है उसका नेम डाल देना है। ओके, और उसके बाद यहाँ पर आपको मोबाइल नंबर डाल देना है। और उसके बाद जो है यहाँ पर आप चाहें तो ऐड टू बेनिफिशियरी करें या फिर ना करें। और सारी डिटेल्स यहाँ पे भरने के बाद जैसे ही आप प्रोसीड पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको एक ब्रीफ टाइप से दिखा देगा सारा, तो आपको देख लेना है कितना अमाउंट भेज रहा है, किस बैंक अकाउंट से, किस बैंक अकाउंट में, उसका I F S C code, mobile number, ये सब आपको यहाँ पे समरी दिखा देगा, आप देख लीजिए। उसके बाद यहाँ पे आप कन्फर्म पे क्लिक कर दीजिए। जैसे ही कन्फर्म पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको ट्रांजैक्शन पिन डालना होगा और यहाँ पर ट्रांजैक्शन पिन डालने के बाद आपको सबमिट पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप सबमिट पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको जो है ओटीपी वैलिडेशन करना होगा, तो आपके नंबर पे एक ओटीपी आया होगा, वो यहाँ पे आपको डाल देना है। अब यहाँ पे इसने ऑटोमेटिक ही ले लिया, तो अगर आपके में भी उसी फ़ोन में सिम पड़ा है तो हो सकता है ऑटोमेटिक ले ले। ओके, अदरवाइज़ अगर नहीं लेता है तो आपको यहाँ पे मैनुअली डाल देना है क्लिक करके। और उसके बाद आपको यहाँ पर जो है नीचे इस पर क्लिक कर देना है। ओके, सही पे क्लिक करना है और सबमिट पे क्लिक कर देना है। अब जैसे ही आप सबमिट पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने इस टाइप से आ जाएगा ट्रांजैक्शन सक्सेसफुल, और जिस भी बैंक अकाउंट को आपने रुपए भेजा होगा उस बैंक अकाउंट में रुपए चले गए। अगर वीडियो से हेल्प हुई हो तो वीडियो को कर दीजिए लाइक, चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब एंड बेल आइकन को प्रेस। ऐसे ही और भी वीडियोस देखने के लिए मैं मिलता हूं आपसे एक और न्यू वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।